Hello friends, welcome back to the channel. भाई कई बार क्या होता है, जब हम बाइक चलाना सीखते हैं ना तो बाइक चलाने का जो मज़ा है वो अलग लेवल का होता है और आपका जो एनर्जी लेवल है ना वो भी नेक्स्ट लेवल होता है। पर भाई एक चीज़ आपको हमेशा ध्यान रखनी है कि जब भी आप बाइक चलाना सीखते हैं या टू व्हीलर आप चला रहे हैं तो कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपको हमेशा ध्यान रखनी है, जो कि आपके ड्राइविंग एक्सपीरियंस को तो अच्छी करेंगी, रोड पे आपको बहुत ज़्यादा सेफ रखेंगे। क्योंकि देखिए होता क्या है, टू व्हीलर और फोर व्हीलर में सबसे बड़ा डिफरेंस यही है ना कि टू व्हीलर की सेफ्टी जो है फोर व्हीलर के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा कम होती है और जो आपको गाड़ी चलाते हुए ध्यान रखना है वो टू व्हीलर में बहुत ज़्यादा आपका एफर्ट लगता है, आपको बहुत ज़्यादा अलर्ट रहना पड़ता है और कई चीज़ें ऐसी करनी पड़ती है ना जो अगर आप फोर व्हीलर चला रहे हैं तो उसमें नहीं भी करेंगे तो भी चल जाएगा। तो भाई वही चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि अगर आप बाइक चलाना सीख रहे हैं तो ऐसी क्या चीज़ें हैं जो आपको सबसे पहले ध्यान रखनी है ताकि भाई आपकी सेफ्टी भी बनी रहे और साथ ही साथ आपका ड्राइविंग एक्सपीरियंस है ना वो भी बहुत अच्छा रहे और आप अच्छे से टू व्हीलर चलाना सीख जाएँ। तो यही कॉन्फिडेंस बिल्डिंग टिप्स हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे टू व्हीलर से रिलेटेड, ताकि जो है आपका ड्राइविंग एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो जाए। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पर आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को याद से सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगता है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर दें ताकि हमें मोटिवेशन मिले ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब देखिए टू व्हीलर की बात करें तो टू व्हीलर चलाने का जो मज़ा है ना वो फोर व्हीलर में बिल्कुल भी नहीं है। हर एक के साथ जो होता है वो एक्सपीरियंस वो नेक्स्ट लेवल होता है और मैं समझ सकता हूँ कि जब भी आप टू व्हीलर लेते हैं ना तो हर एक के मन में एक्साइटमेंट होता है कि भाई मुझे टू व्हीलर चलाना है तो जल्दी से जल्दी सीखना है। तो इस प्रोसेस में आपको कुछ चीज़ें ध्यान रखनी है। सबसे पहली चीज़ जो है कि भाई आपको हमेशा प्रॉपर गियर में ही टू व्हीलर चलाना है। अब देखिए प्रॉपर गियर की मैं बात करूं, अगर आप नॉर्मल राइडर हैं तो आपके पास हेलमेट और अच्छे बूट्स होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जब भी आप टू व्हीलर लेके हाईवे पे निकलते हैं या गाड़ी चलाना सीख रहे हैं। अब देखिए टू व्हीलर में ऐसा होता है ना कि देखिए सारी जो चीज़ आती है ना वो आपके बैलेंस पे आती है और कॉन्फिडेंस पे आती है। तो भाई कभी अनफॉर्चुनेटली मिसहैपनिंग ना हो, इसके लिए आपकी सेफ्टी के लिए एटलीस्ट आपके पास एक हेलमेट होना ज़रूरी है और आपके जो बूट्स हैं ना वो बहुत अच्छी क्वालिटी के होने चाहिए ताकि इन केस ऑफ इमरजेंसी कभी आपको गाड़ी संभालनी पड़े या ऑफ बैलेंस हो जाए तो आपको चोट लगने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा कम हो जाए। क्योंकि यकीन मानिए जब आप गाड़ी चलाना सीखते हैं ना तो सबसे बड़ी मुश्किल आती है हमारी बैलेंस बनाने की। अब बैलेंस जब नहीं बनता है या रोड पर आप यकीन मानिए कभी भी गाड़ी स्किड हो सकती है या फिसल सकती है, तो उस सिचुएशन में आपका जो सर है और आपके जो पैर है ना, तो यहीं पर आपको सबसे ज़्यादा सेफ्टी प्रोवाइड करनी है। ऐसा नहीं है कि आपके बाकी जो बॉडी पार्ट्स है वो इंपॉर्टेंट नहीं है, पर मैक्सिमम केसेस में अगर आपके पैर अच्छे से कवर्ड है ना तो पैरों में डैमेज बहुत कम होगा और आपका सर कवर है ना तो इन केस गाड़ी गिरती है तो आपके सर पे चोट नहीं लगेगी, क्योंकि मैक्सिमम केसेस में यही इंजरीज फेटल होती हैं। तो आप हमेशा ध्यान रखिए।
अपने जो हेलमेट और बूट्स है ना, ये अच्छी क्वालिटी का पहने, हमेशा पहने, आदत आप बना लेंगे तो भाई कोई दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि इंडिया में अभी भी मैक्सिमम लोग जो हैं हेलमेट पहन के नहीं चलते हैं। और एक चीज़ ध्यान रखिए कि ये जो दोनों चीज़ें नहीं आपको अच्छे से फिट आनी चाहिए। ऐसा ना हो कि आपने हेलमेट पहना वो टकअप नहीं है या फिर उतना लूज़ है कि हवा से वो आगे पीछे हो रहा है, तो हमेशा अच्छी फिटिंग वाली गियर ही पहने। दूसरी चीज़ आपको जो ध्यान रखनी है ना कि आपको एक सही टू व्हीलर अपने लिए सेलेक्ट करना है। अब सही टू व्हीलर से मेरा मतलब ये है कि देखिए भाई, ऐसी गाड़ी लीजिए जो हमेशा आपके स्किल को मैच करे, आपके जो फिजिकल साइज़ है ना उसको मैच करे। क्योंकि देखिए होता क्या है, गाड़ी जो है हमारे हिसाब से ही हमें सेलेक्ट करनी चाहिए। ऐसा ना हो कि आपने जो गाड़ी ले ली वो ओवर पावर्ड है आपके स्किल के हिसाब से, कि भाई आपने इतनी पावर वाली गाड़ी ले ली कि आपसे वो कंट्रोल नहीं हो रही है, या फिर आपका बॉडी पोस्चर, आपका बॉडी साइज़ ऐसा है कि आपके हिसाब से वो गाड़ी आपके लिए कंफर्टेबल नहीं हो रही है, आप टू व्हीलर में बैठे और आपके पैर जो है ज़मीन पे प्रॉपरली पहुंच नहीं रहे, तो ऐसा भी नहीं होना चाहिए। टू व्हीलर अर्गोनॉमिकली आपको सूट करना चाहिए और भाई उसकी पावर इतनी होनी चाहिए कि एज अ बिगनर आप अच्छे से गाड़ी कंट्रोल कर सकें और आपका जो कॉन्फिडेंस है वो अच्छे से बिल्डअप हो सके। तो हमेशा ध्यान रखिए, सही पावर की गाड़ी लीजिए। ऐसा ना हो आपने कोई स्पोर्ट्स बाइक ले ली और आप बाइक चलाना सीख रहे हैं, ऐसे में एक्सीडेंट होने के चांसेस ज़्यादा होंगे, क्योंकि आप थ्रॉटल जब देंगे ना तो गाड़ी जो है ज़्यादा एक्सेलरेट करेगी, वो आपके कंट्रोल में नहीं आएगी। तो हमेशा गाड़ी जो है वो प्रॉपरली आप स्पेसिफिकेशन के हिसाब से लें जिस हिसाब से आप गाड़ी सीख रहे हैं, बाद में आप अपग्रेड कर सकते हैं। अगली चीज़ जो आपको ध्यान रखनी है ना कि हमेशा आप जो है सेफ्टी चेक ज़रूर करें जब भी आप गाड़ी चला रहे हैं कि भाई जिस गाड़ी को मैं चला रहा हूँ उसका भाई थ्रॉटल रिस्पॉन्स कैसा है, उसके ब्रेक कैसे हैं, कितनी दूरी पे जाके ब्रेक लग रहे हैं, उसकी डायनामिक्स कैसी हैं, भाई कितनी देर में वो एक्सेलरेट करती है और कितनी जल्दी जो है वो पिकअप लेती है। ये सारी चीज़ें आपको गाड़ी चलाने से पहले चेक करनी है ताकि आप अच्छे से गाड़ी चलाना सीख सकें और आपका कॉन्फिडेंस जो है वो हमेशा पॉजिटिव साइड पर रहे, ना कि नेगेटिव साइड पे। अब अगली चीज़ जो आपको ध्यान रखनी है ना कि भाई आपको अपनी स्पीड को हमेशा अंडर कंट्रोल रखना है, क्योंकि भाई जितना ज़्यादा आप तेज़ चलेंगे ना उतना कम आपको रिएक्शन टाइम मिलेगा जब भी आप रोड पे चलते हैं। क्योंकि भाई होता क्या है, दो दिन हम गाड़ी चलाना सीखते हैं, तीसरे दिन से गाड़ी हम उड़ाना शुरू कर देते हैं। अब वो चीज़ बहुत ज़्यादा गलत है रोड पे, क्योंकि होता क्या है, टू व्हीलर को जो है रिस्पॉन्स टाइम काफ़ी कम मिलता है और जो टू व्हीलर्स के ब्रेक होते हैं ना वो बहुत ज़्यादा एफिशिएंट नहीं होते हैं। तो आप हमेशा ध्यान रखें कि रिएक्शन टाइम आपका ज़्यादा मिले आपको, इसलिए आपको अपनी स्पीड को हमेशा कंट्रोल में रखना है ताकि भाई रोड पे जो भीड़ भाड़ वाले इलाके हैं वहाँ पर आप अच्छे से रिएक्ट कर सकें और आपको सही डिसीजन लेने के लिए टाइम मिल सके। अब अगली चीज़ जो आपको ध्यान रखनी है वो है कि भाई अपना जो राइडिंग एक्सपीरियंस है ना आपको, वो आपको ग्रेजुअली बढ़ाना है, जल्दबाजी में ना रहे। यकीन मानिए मुझे कई साल हो चुके हैं टू व्हीलर चलाते हुए, पर जो एक्सपीरियंस है ना वो धीरे धीरे ही आता है, ये एक या दो महीने की बात नहीं है। रोड पे जब आप चलेंगे हर दिन नई कंडीशन होती है, हर दिन नया एक्सपीरियंस होता है। तो कोशिश करें कि अपने आप को मोटिवेटेड रखें। एक दो दिन अगर आपसे कोई गलती होती है, ऐसा ना हो कि आपका कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा डाउन हो जाए। हमेशा गलती करके ही आदमी सीखता है, इसलिए अपना जो राइडिंग एक्सपीरियंस है ना इसको धीरे धीरे करके बढ़ाएं, जल्दबाजी के चक्कर में ना रहे, वरना आप अच्छे से टू व्हीलर चलाना नहीं सीख पाएंगे।
अगली चीज़ जो आपको ध्यान रखनी है, जब भी रोड पे आप चलेंगे, गाड़ी चलाना सीख रहे हैं तो डिस्टर्बेंस बहुत ज़्यादा होती है, तो हमेशा अपना जो माइंड लेवल है इसको हमेशा काम रखिए, क्योंकि भाई होता क्या है कि आप जो है कई बार क्या है गलती कर देते हैं जल्दबाजी में या गुस्से में आके, इसलिए आपको हमेशा काम रहना है और हमेशा ध्यान रखिए ब्लाइंड स्पॉट में कभी ना रहें जब भी आप रोड पे चलते हैं, मतलब किसी गाड़ी से ज़्यादा चिपक के ना चलें। और अगर आप शाम के टाइम गाड़ी चलाना सीख रहे हैं तो ऐसे कपड़े पहनिए कि आप रोड पे विजिबल रहें, क्योंकि भाई हाई लाइट में कई बार क्या होता है टू व्हीलर विजिबल नहीं होता है, जिस कारण एक्सीडेंट हो जाता है। तो हमेशा ध्यान रखिए अपने आप को हमेशा काम रखना है जब भी आप गाड़ी चलाना सीखते हैं। एक और चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि Throttle control पे आपको बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि अगर आप एब्रप्टली एक्सेलरेट करेंगे, डी एक्सेलरेट करते रहेंगे तो भाई आपका जो है गाड़ी पे कंट्रोल उतना ही ज़्यादा कम हो जाएगा। तो Throttle रिस्पॉन्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ऐसा ना आप तेज़ी से एक्सेलरेट कर रहे हैं फिर डी एक्सेलरेट कर रहे हैं, ये गाड़ी के इंजन के लिए अच्छा नहीं है, फ्यूल एफिशिएंसी आपको अच्छी नहीं मिलेगी और साथ ही साथ गाड़ी में जो है हमेशा कंट्रोल जो है आपके पास नहीं रहेगा, गाड़ी जो है अनकंट्रोल कभी भी हो सकती है। तो हमेशा Throttle रिस्पॉन्स पे सबसे ज़्यादा आपको काम करना है जब आप टू व्हीलर चलाना सीख रहे हैं। एक और चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि गाड़ी के जो टूल्स हैं जो इमरजेंसी में यूज़ होते हैं उनके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। छोटी मोटी रिपेयर टू व्हीलर की आपको समझनी पड़ेगी ताकि इन केस ऑफ इमरजेंसी आप कभी भी अपनी गाड़ी को हैंडल कर सकें, क्योंकि टू व्हीलर में क्या है छोटे मोटे निगल्स आते रहते हैं और कई ऐसी चीज़ें होती हैं जो आप खुद से चेक कर सकते हैं या ठीक कर सकते हैं। तो हमेशा बेसिक टूल्स आपकी गाड़ी में होने चाहिए और उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि उन टूल्स के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखें। अब लास्ट में एक चीज़ जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि भाई बैलेंस बनाने की जहाँ बात आती है ना, उसके बारे में आप ज़रूर प्रैक्टिस करिए, क्योंकि होता क्या है टू व्हीलर में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बैलेंस होता है जिसका आपको ध्यान रखना है हमेशा। एक बार आपको आदत पड़ गई गाड़ी चलाने की, फिर ये आपको कभी प्रॉब्लम नहीं देगी। कोशिश करें पहले खाली रोड या ग्राउंड में सीखने की, ताकि आपका जो है कॉन्फिडेंस वहीं से बिल्डअप होने लगे, क्योंकि भीड़ भाड़ वाले इलाके में आप सीखेंगे ना तो ट्रैफिक के कारण आपको डिस्टर्बेंस ज़्यादा होगा, जिससे कि भाई आपको सीखने में टाइम लगेगा। तो हमेशा अपने साथ एक पिलियन बिठाइए जो कि भाई आपको अच्छे से गाइड कर सके, आपको आपकी गलती ऑन the spot बता सके और बैलेंस बनाने की अच्छे से प्रैक्टिस करिए ताकि आपको आगे चल के दिक्कत ना आए। एक हफ्ते डेढ़ हफ्ते अगर आप अच्छे से सीख लेंगे ना, फिर आप अकेले में भी ट्राई कर सकते हैं गाड़ी का रोड पर चलाने के लिए। तो ये थी सारे टिप्स जो आपको ध्यान रखनी है जब भी आप टू व्हीलर चलाना सीख रहे हैं, ताकि आप सेफ्टी के साथ कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ ना करें और आपका ड्राइविंग एक्सपीरियंस भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहे। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। मिलते हैं ऐसे नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक बने रहे चैनल के साथ। Shridesh vlogs. Thank you for watching.